जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, जब व्यक्ति की शक्ति कम पड़ जाए, उसकी पहुँच वहाँ तक ना हो पाए जहाँ तक उसको पहुँचना है, कोई ऐसी चीज़ उसे चाहिए कि जो उसको नहीं मिल पाती हो, तब मेरे इस उपाय को आजमाइएगा। मेरे इस उपाय से आप जिस चीज़ को चाहते हैं वो चीज़ आपको मिल जाएगी। चाहे आप किसी अपने को पाना चाहते हैं, पैसा टका चाहते हैं, नौकरी चाहते हैं, या कहीं भरी सभा में जा रहे हैं, वहाँ पर आप पर कोई ऐसा मुकदमा चलने वाला है या ऐसी कोई चीज़ है कि जहाँ जिसका फैसला आने वाला है, कोई बड़ी प्रॉपर्टी लेने जा रहे हैं, कुछ शंका लग रही है, मतलब कोई भी ऐसी जगह पर जहाँ बड़ा फैसला आने वाला है, उस जगह पर मेरे इस उपाय को करके जाइएगा। आप देखेंगे कि इस उपाय को करके जाने के बाद जहाँ कहीं भी आप जाएंगे वहाँ की संपूर्ण परिस्थिति बदल जाएगी। सारे ही लोग आपके बारे में सोचने लग जाएंगे, आपके हक के बारे में सोचने लग जाएंगे और आप जो चीज़ चाहते हैं उस चीज़ को बखूबी पा सकेंगे। उपाय बताने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे और आप कभी उसे मिस भी नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बताता हूँ वह उपाय कि जिससे यदि आपकी शक्ति कहीं पर कम पड़ जाती है, कोई ऐसा काम है, देखिए हर काम ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति अपनी शक्ति से अर्जित कर लेता है या उस चीज़ को पा लेता है। कई काम जीवन में ऐसे होते हैं, ऐसे बड़े होते हैं कि व्यक्ति को उसके लिए किसी न किसी मदद की आवश्यकता होती है। और कभी-कभार इस संसार में जो लोग आपको दिखते हैं वो लोग भी आपकी मदद करने में छोटे पड़ जाते हैं, बौने हो जाते हैं, नाटे हो जाते हैं। ऐसे में आपको उस पराशक्ति की आवश्यकता होती है, उसके मदद की आवश्यकता होती है। तो ऐसा ही शक्तिशाली आज एक नाम मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इस नाम को यदि आप तीन बार लेंगे और चाहे आप किसी भी काम के लिए निकल जाएं, उंगली को जैसे मैं बताता हूं मोड़कर तीन बार यदि आपने ये नाम लिया और आप फिर कहीं भी चले जाएं, चाहे कहीं भी चले जाएं, किसी भी काम के लिए चले जाएं, आपका वो काम हो जाएगा। तो आपको ये जो नाम है वो सबसे पहले 108 बार आपको बोलना है धूप दीप लगा करके, और जिस दिन आप इसको बोलें उस दिन आपको उपवास करना है। और हो सके तो इस नाम को आप मंगलवार के दिन करें।
एक माला इसकी करनी है आपको इस नाम की। और ये जो नाम है वो है हनु। हनु नाम बहुत शक्तिशाली नाम है, बहुत ताकतवर नाम है। इसका मायना काफ़ी लंबा है, कभी बाद में इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन हनु बहुत शक्तिशाली नाम है। इस नाम को लेकर के जो व्यक्ति जिस पर भी जैसा भी प्रहार करना चाहेगा या जो चीज़ पाना चाहेगा उसे अर्जित कर सकता है। तो आपको मंगलवार के दिन हनु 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 इस तरह से आपको 108 बार बोलना है। धूप दीप लगा करके, और इस दिन उपवास करें, नमक बिल्कुल भी ग्रहण न करें इस दिन। और इसके बाद जब भी आप कहीं पर भी किसी कार्य के लिए जा रहे हैं, कोई ऐसे कार्य के लिए जा रहे हैं जो विशेष है, जैसे मैंने बताया कोई कोर्ट कचहरी का काम है, कहीं बड़ा ऐसा काम हो जाता है, कैसा भी काम है, वहाँ पर यदि आप जाते हैं तो आप अपने घर की जो मुख्य देहरी है वहाँ पर खड़े हो जाएं, जो अपना सीधा पैर है उसको ज़मीन से ऊपर कर लें और अपनी ये दो उंगलियों को इस तरह से मोड़ लें और 3 बार कहें हनु हनु हनु, और अपने सीधे पैर को पटक करके निकल जाएं। जहाँ जाना है वहाँ निकल जाएं। आप देखेंगे कि आपने जिस किसी भी व्यक्ति के बारे में सोच करके या जिस किसी भी काम के बारे में सोच करके ये नाम पढ़ा होगा, ये नाम सीधा जाकर उसके दिलो दिमाग पर लगेगा और आप जो काम के लिए गए हैं उस काम में आप सफल होकर लौटेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।